जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Crazy GkTrick चैनल पर। 15 March 2023 के इंपॉर्टेंट Daily Current Affairs को मैं आप लोगों के लिए डिस्कस करने वाला हूं। आइए देखते हैं सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला प्रश्न आप सभी के सामने रहा, semi high speed Vande Bharat express train को संचालित करने वाली पहली महिला कौन बनी है? Who has become the first women to operate the semi high speed Vande Bharat express train? तो इनका नाम क्या है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है सुरेखा यादव। क्या नाम है इनका? सुरेखा यादव। सुरेखा यादव आप यहां पर देख सकते हैं इमेज में, ये semi high speed Vande Bharat express train को संचालित करने वाली पहली महिला बनी है। इसके पहले भी इन्होंने बहुत सारे कीर्तिमान रचे हैं। यदि आपसे पूछा जाए एशिया की पहली महिला लोको पायलट का क्या नाम है, तो भी आप बताएंगे ये सुरेखा यादव जी हैं। Asia's first women loco pilot is Surekha Yadav. दोस्तों इन्होंने किसके बीच में ट्रेन का संचालन किया है? तो मुंबई में है सोलापुर स्टेशन और छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस है, इसके बीच इन्होंने सेमी हाई स्पीड ट्रेन का संचालन किया है। दोस्तों यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं भारत में प्रथम महिलाओं के बारे में। बहुत सारे प्रश्न यहां से पूछे जाते हैं, तो मैंने पूरा एक कलेक्शन किया है ताकि एग्जाम में कोई भी ऐसा प्रश्न आता है तो आप उसे क्रैक कर पाएंगे। सबसे पहला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक का क्या नाम है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। यदि आपसे पूछा जाए विश्व जूनियर तैराकी चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला का क्या नाम है, तो यह है अपेक्षा फर्नांडिस। यदि आपसे पूछा जाए first Indian women to win a gold medal in under 20 world wrestling championship, इनका क्या नाम है? तो यह अंतिम पंघाल, जिन्होंने अंडर 20 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया। यदि आपसे पूछा जाए विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में दो मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला का नाम बताइए, तो यह है विनेश फोगाट। क्या नाम है इनका? विनेश फोगाट नाम है। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, India first women tribal president, तो यह है द्रौपदी मुर्मू, जो भारत की प्रेसिडेंट में भारत की राष्ट्रपति हैं। और फिफ्टींथ नंबर की भारत की राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी हैं। संथाल जनजाति से इनका संबंध है। यदि आपसे पूछा जाए कि ओएनजीसी की पहली महिला चेयरमैन और एमडी कौन है, तो इनका नाम है अलका मित्तल। क्या नाम है? अलका मित्तल। सेबी का नेतृत्व करने वाली पहली महिला का क्या नाम है? तो यह माधवी पुरी बूच। क्या नाम है? माधवी पुरी बूच। ओडीआई मैच में 250 विकेट लेने वाली वर्ल्ड की पहली वीमेन कौन है? तो फ्रेंड्स ये है झूलन गोस्वामी।
तो इतने सारे प्रश्न मैंने आपके लिए कलेक्ट किए थे ताकि अगर ऐसा प्रश्न भी आता है तो आप रिलेट करके बता सकें। मेरे प्यारे साथियों, आप लोगों की वजह से ये जो करंट अफेयर्स की क्लास है लगातार अपने धीरे-धीरे, मतलब जो इसका वर्चस्व है धीरे-धीरे बढ़ रहा है, आप देख भी रहे होंगे। और इस सभी प्रयास के लिए आप भी जिम्मेदार हैं, इसलिए दिल से धन्यवाद कि आपने इस क्लास को इतना प्यार दिया। बहुत बहुत धन्यवाद। हम और भी मेहनत करते रहेंगे। दोस्तों, Daily Current Affairs का ये 472 नंबर का एपिसोड है जो आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रदान किया जाता है। भारत का कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं जहां पर करंट अफेयर्स पूछा ना जाता हो, और आपकी ये जो क्लास है बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है करंट अफेयर्स की ब्रह्मास्त्र क्लास भारत के सब एग्जाम्स के लिए। लास्ट में ल्यूसेंट स्पेशल स्टैटिक जीके मिलता है, Daily Current Affairs का टेस्ट मिलता है, सब कुछ हम आपको देते हैं एक क्लास में। 25 से 30 मिनट में 200 से 300 जानकारी प्रदान करते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 2 को देखते हैं। अभ्यास ला पेरोस 2023 का आयोजन कहां पर किया गया? Where is the exercise La Perouse 2023 organised? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है हिंद महासागर। हिंद महासागर में ला पेरोस 2023 का आयोजन किया गया है। दोस्तों, ला पेरोस जो एक्सरसाइज है ये मल्टीलेटरल है, यानी बहुदेशी है, बहुत सारे देश इसमें शामिल होते हैं और उनकी अलग-अलग नेवी शामिल होती है। दोस्तों, 13 से 14 मार्च तक ये बहुपक्षीय अभ्यास चला है और इसका तीसरा एडिशन आयोजित किया गया। और इस एडिशन में कौन-कौन शामिल हुआ? फ्रांसीसी नौसेना शामिल हुई, भारतीय नौसेना शामिल हुई और रॉयल ऑस्ट्रेलियाई नौसेना शामिल हुई, Japan maritime self defence force शामिल हुआ। ये सभी देशों ने भाग लिया है। ये जो नाम मैंने बताया है उन देशों की नेवी का नाम है। दोस्तों, लॉ पेरोस जो है ये साल में 2 बार होता है, बाइनियल है, और ये फ्रेंच नेवी के द्वारा, फ्रांसीसी नौसेना के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? What is objective? तो इन देशों के बीच में, नौसेनाओं के बीच में कोऑर्डिनेशन को बढ़ाना और समुद्री जो डोमेन है उसके बारे में लोगों को जागरूक करना। दोस्तों, यहां पर अभ्यास की बात आई है तो I will explain you different military exercise. बहुत सारे मिलिट्री एक्सरसाइज पूछे जाते हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले बात करेंगे भारत और सिंगापुर। अग्नि वॉरियर होता है। विनबैक्स नाम में स्पष्ट है, वी से आपको याद रखना वियतनाम और भारत के बीच में है। नेक्स्ट है काजिन, तो का से आपको याद रखना है, का से कजाकिस्तान। ऑसी इंडेक्स ऑस्ट्रेलिया और इंडिया। यहां पे लिखा सिटमैक्स, तो इसमें 3 देश शामिल हैं, तो यहां पर S for Singapore, I for India, T for Thailand, 3 देश इसमें शामिल हैं। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पीडीएफ आपको रेगुलरली हमारे एप्लीकेशन पर, हमारे टेलीग्राम पर प्रदान किया जा रहा है, उपलब्ध कराया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आईआईटी संस्थान के शोधकर्ताओं ने जीवाणुरोधी अणु IIT R double zero six nine three की खोज की है? Researchers from which institute discovered the antibacterial molecule IIT R double zero six nine three? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एंटीबैक्टीरियल मतलब जो बैक्टीरिया के खिलाफ काम करेगा मॉलिक्यूल, तो इसकी खोज की है आईआईटी रुड़की ने। आईआईटी रुड़की ने ऐसा मॉलिक्यूल खोज किया है जो बैक्टीरिया के खिलाफ लड़ेगा। क्लियर है दोस्तों? तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी रुड़की ने शोधकर्ताओं को एक नया जीवाणुरोधी छोटे अणु की खोज की है। दोस्तों ये ना केवल उस बैक्टीरिया को मारेगा, इसके साथ साथ जो उसके अंदर रेजिस्टेंस डेवलप होता है, वापस से वो अपने आप को क्या करता है, वापस से उसका इमरजेंस ना हो, वापस से उसका उद्भव ना हो, तो इसके लिए भी वो काम करेगा। क्लियर है दोस्तों? और इसका उद्देश्य क्या है? छोटे अणु का पहचान करना जो प्रेजेंट में एंटीबायोटिक दवाओं की प्रभावशीलता को बढ़ा सके। बहुत सारे क्या होता है, आप एंटीबायोटिक लेते हैं लेकिन वो काम नहीं करता है, तो इसका उद्देश्य है कि छोटा जो अणु अभी डिस्कवर किया गया है ताकि ये एंटीबायोटिक दवाओं की जो उनकी इफिशियंसी है उसको बढ़ा सके, इफेक्टिवनेस को बढ़ा सके। Golden city gate tourism award 2023 में गोल्डन और सिल्वर स्टार पुरस्कार किस देश ने जीता है? Which country has won the golden and silver star awards at the Golden City Gate Tourism Award 2023? तो फ्रेंड्स भारत ने इसे जीता है। किसने जीता? भारत ने जीता है golden city gate tourism award को। इसमें गोल्डन और सिल्वर स्टार पुरस्कार भारत को मिला है। तो फ्रेंड्स ये पर्यटन के क्षेत्र में दिया जाता है, भारत के पर्यटन मंत्रालय को यह पुरस्कार दिया गया है। इसका आयोजन कहां पर हुआ था? बर्लिन में। तो भारत ने आईटीबी बर्लिन 2023 में आयोजित की गई golden city gate tourism award में गोल्डन और सिल्वर स्टार पुरस्कार जीता है। भारत के पर्यटन मंत्रालय ने टीवी, सिनेमा, कमर्शियल इंटरनेशनल और कंट्री इंटरनेशनल श्रेणी में भारत को यह अवार्ड मिला है। दोस्तों भारत सरकार के प्रेजेंट में टूरिज्म सेक्रेटरी का क्या नाम है? तो इनका नाम है श्री अरविंद सिंह। और जी किशन रेड्डी भारत के पर्यटन मंत्री हैं, कल्चरल मिनिस्टर भी हैं। क्लियर है दोस्तों? तो यदि आपसे पूछा जाए कि golden city gate tourism award किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो हर साल जो भी देश पर्यटन के क्षेत्र में और हॉस्पिटलिटी में, यानी जिसे हिंदी में आतिथ्य बोलते हैं, उसके क्षेत्र में अच्छा कार्य करता है, उस देश को यह पुरस्कार दिया जाता है और इसका आयोजन आईटीबी बर्लिन में होता है। दोस्तों आज की नॉलेज की फैक्ट्री में हम बहुत सारी योजनाओं को डिस्कस करेंगे। कल भी हमने डिस्कस किया था केंद्र सरकार की योजना, राज्य सरकार की योजना, राज्य दर्शन, ऐसा कुछ भी नहीं छूटेगा जो आपको जानने को नहीं मिलेगा। डेली आप कुछ नया सीखेंगे, क्योंकि हमारी जो भूख है नया सिखाने में है और आपकी भूख नया सीखने में है। पहली योजना कब शुरू हुई है? 2015 1 जनवरी को। इसके तहत एलपीजी सिलेंडर में सब्सिडी पैसे को सीधे ट्रांसफर किया जाता था कंज्यूमर के अकाउंट में। इसे बोला जाता है DBTL, direct benefit transfer for LPG. Next है हृदय योजना। पहले आप हृदय योजना का फुल फॉर्म समझिए, तो इसी में छुपा हुआ है कि इसका उद्देश्य क्या है, और कई बार हृदय योजना का फुल फॉर्म पूछा जा सकता है। Heritage city development and augmentation योजना, इसके तहत भारत के 12 शहरों को कल्चरली यानी सांस्कृतिक धरोहर को फिर से जीवित करना है। 2015 को शहरी विकास मंत्रालय के द्वारा इसे शुरू किया गया था। नेक्स्ट है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। पहले ये मध्य प्रदेश में स्टार्ट हुई थी, धीरे धीरे ये बहुत बढ़ी, तो बहुत सारे सरकारों ने, केंद्र सरकार, बहुत सारे राज्य सरकारों ने अडॉप्ट किया, फिर केंद्र सरकार ने भी अडॉप्ट किया। 2015 में 22 जनवरी को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया। नाम से स्पष्ट है, लैंगिक समानता को बढ़ावा देना और लिंग अनुपात यानी सेक्स रेशियो को बढ़ाना, जो फीमेल्स हैं, गर्ल्स के हैं, उनकी, उनका जो प्रपोर्शन है उनको बढ़ाना। नदियों की कार्रवाई का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2023 कब मनाया गया? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट भी है। बहुत सारे जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो इसलिए वीडियो देखते हैं कि उनका एग्जाम में नंबर आएगा। नहीं, आप इसको ऐसे भी देख सकते हो, आपको बहुत नॉलेज मिलेगा। अगर आप बिजनेस करने जा रहे हो, आप दुनिया के किसी भी क्षेत्र में हो, अगर आपको नॉलेज नहीं है तो आप कभी भी एक्सपर्ट नहीं बन सकते। देश दुनिया का ज्ञान आपको थर्टी मिनट्स में मिलता है। आप जो मसाला न्यूज़ बहुत सारे चैनलों में देखते हैं, मैं उन चैनलों का नाम नहीं लूंगा, तो उससे, उससे आपको कुछ फायदा नहीं होगा। लेकिन यहाँ से आप अपने नॉलेज को हर फील्ड में लगा सकते हो, उसको अप्लाई कर सकते हो, आप आजमा के देखना। तो 14 मार्च को नदियों की कार्रवाई एक्शन फॉर रिवर 2023 सेलिब्रेट किया गया। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और हमारी जो ज़रूरत है वो यही है कि हम अपने रिवर्स को हमेशा क्या करें, क्लीन करते रहें, उनको बचाने का, संरक्षित करने का काम करें। तो फ्रेंड्स, इस दिवस को मनाने का ऑब्जेक्टिव यही है to make people aware about the importance of river in their lives. उनके जीवन में नदियों का कितना बड़ा इंपॉर्टेंस है शायद आप सोच भी नहीं सकते। अगर नदियां ना हो तो हम शायद जीवित भी नहीं रह सकते, हमें पानी नहीं प्राप्त होगा, वेजिटेशन खत्म हो जाएगा, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, हमारा पूरा इन्वायरमेंट डिसबैलेंस हो जाएगा। तो 2023 की थीम आप याद रखिएगा, नदियों का अधिकार, राइट्स ऑफ रिवर। बहुत सारे देशों ने रिवर्स को एक जीवित का दर्जा दिया है कि उनमें भी लाइफ होती है और अगर हम उनको कष्ट पहुंचाते हैं तो इसका मतलब है हमें पनिशमेंट मिलनी चाहिए, जैसे गंगा रिवर को भी दिया गया है। 2023 में इस दिवस का 26वां वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय कार्यवाही दिवस मनाया गया था और नदियों का जो सबसे पहला एक्शन फॉर रिवर्स मनाया गया था 1997 में, उन्नीस सौ सत्तानवे में मनाया गया था।
कौन सी भारतीय कंपनी अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 के लिए टाइटल प्रायोजक बन गई है? तो ये है महिंद्रा ऑटो। क्या नाम है इसका? महिंद्रा ऑटो। महिंद्रा ऑटो अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 जो कि भारत में होने वाला है, उसका टाइटल प्रायोजक बना है। ठीक है दोस्तों, भारत तीसरी बार, याद रखिएगा, भारत तीसरी बार वर्ल्ड चैंपियनशिप का आयोजन कर रहा है, भारत में हो रहा है। महिला विश्व, अ, महिला विश्व चैंपियनशिप का, मुक्केबाजी चैंपियनशिप का भारत में आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों, बॉक्सर एमसी मैरी कॉम और बॉलीवुड अभिनेता फरहान अख्तर ये चैंपियनशिप के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, नियुक्त किए गए हैं। और ये जो टूर्नामेंट है आपको 15 मार्च से यानी आज से देखने को मिलेगा, न्यू दिल्ली में स्टार्ट हो रहा है। दोस्तों, संघ में 203 राष्ट्रीय मुक्केबाजी महासंघ शामिल हैं, जो इंटरनेशनल, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इंटरनेशनल बॉक्सिंग फेडरेशन की बात कर रहे हैं। इसके प्रेजेंट में अध्यक्ष हैं ओमार क्रेमलेव। 1946 में इसकी स्थापना हुई है। अगर आपसे पूछा जाए कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, स्विट्जरलैंड लुसाने में इसका हेडक्वार्टर है। किस महिला खिलाड़ी को ICC women's player of the month चुना गया है? Which female player has been selected as ICC women's player of the month? तो इनका नाम है एशले गार्डनर। क्या नाम है? Ashleigh Gardner. इसको सुधार लीजिएगा, स्मृति मंधाना यहां पर होगा, है ना। एशले गार्डनर ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर है। देखिए इनके नाम में ही ऑस्ट्रेलिया छुपा हुआ है, है ना। ऑस्ट्रेलिया की स्पेलिंग जो ए यू एस होती है और ऐश बोलने पर भी हमें ऑस्ट्रेलिया का जो प्रोनाउंसिएशन स्टार्ट होता है। तो friends, women's player of the month चुना गया है। दोस्तों, आईसीसी जो है हर महीने best player of the month चुनता है फीमेल कैटेगरी में, मेल कैटेगरी में, ताकि जो एक कंपटीशन है सारे प्लेयर्स में बना रहे और एक जो स्पोर्ट्स की स्पिरिट है वो बढ़ती जाए। तो फरवरी 2023 के प्लेयर ऑफ द मंथ की घोषणा हुई है। वहीं पे अगर आपसे पूछा जाए male player of the month कौन है, हैरी ब्रूक है, इंग्लैंड के प्लेयर हैं। ये है हैरी ब्रूक जो इंग्लैंड के प्लेयर हैं, इन्हें प्लेयर ऑफ द मंथ चुना गया है। आईसीसी की बात करें तो आईसीसी जो है 1909 में स्थापित हुआ था और इसका हेडक्वार्टर दुबई संयुक्त अरब अमीरात में है और प्रेजेंट में इसकी ग्रेग बार्कले अध्यक्ष हैं और जियोफ एलार्डिस इसके सीईओ हैं। कौन है? जियोफ एलार्डिस इसके प्रेजेंट में सीईओ हैं।
और इसका आदर्श वाक्य है cricket for good. Question number eight आप सभी के सामने आ गया है, आइए देखते हैं। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने मेथनॉल से चलने वाली पहली बसों का अनावरण किया है। आपने हाइड्रोजन बस सुना है, अब आपको एक नया बस देखने को मिलेगा, वो है मेथनॉल बस। क्या मकसद है भाई, क्यों लॉन्च कर रहे हैं, सब कुछ बताऊंगा। तो देखिए बेंगलुरु में, इसका सही उत्तर क्या है, बेंगलुरु में। तो बेंगलुरु में भारत के जो यूनियन मिनिस्टर है, ये रोडवे मिनिस्ट्री इनके पास है, तो ये इन्होंने अनवील किया है पहला मेथनॉल बस। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं ये मेथनॉल रनिंग बस है। इससे क्या होगा, पर्यावरण को प्रदूषित होने से बचाया जाएगा और जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो कम रिलीज होंगे। तो बेंगलुरु में पहली मेथनॉल संचालित बसों का अनावरण किया भारत के केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी ने। अब दोस्तों किस, किसके कोऑपरेशन से इसे स्टार्ट किया गया है, तो पहला है Bengaluru metropolitan transport corporation, NITI Aayog, IOC Indian oil company और अशोक लीलैंड। इन लोगों ने मिलकर के, इन सभी ने, लोग नहीं बोलेंगे आप, ऑर्गेनाइजेशन और डिफरेंट कंपनीज ने मिलकर के इसको, इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया है। जैसा कि मैंने आपको बताया, it's aim to reduce the level of pollutants, pollution को कम करना इसका उद्देश्य है। अब दोस्तों मेथनॉल का प्रोडक्शन कैसे किया जाएगा, तो इसके लिए आपको याद रखना होगा, इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाएगा, फिर कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाएगा और फिर हाइड्रोजन का इस्तेमाल किया जाएगा। इन तीनों को मिक्स करने के बाद जो बनता है सिन गैस होता है और मेथनॉल रिलीज होता है। ठीक है, इन सभी को हम क्या कहते हैं, सिन गैस बोलते हैं और मेथनॉल इससे रिलीज होगा। चलिए, सी चेंजेस क्लाइमेट के भारत के एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स इनका नाम है श्रेया घोड़ावत। क्या नाम है? श्रेया घोड़ावत। इन्हें सी चेंजेस क्लाइमेट के भारत के एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। इमेज में आप देख पा रहे हैं, ये है श्रेया घोड़ावत। दोस्तों श्रेया घोड़ावत को सी चेंजेस क्लाइमेट की भारत के एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। ये क्लाइमेट एंटरप्रेन्योर भी हैं। और दोस्तों क्या फर्क पड़ेगा मैं आपको बता देता हूं, उसका उद्देश्य क्या है, जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के बारे में महिलाओं की आवाज को बढ़ाना। आमतौर पर जो आवाज सुनी जाती है वो पुरुषों की सुनी जाती है, देखा देखा है आप लोगों ने। तो महिलाओं की जो आवाज है उसको भी रेज करना, वो क्या चाहते हैं, पर्यावरण को किस प्रकार से बदला जाए, तो इसके लिए ब्रांड एम्बेसडर इन्हें नियुक्त किया गया कि सभी फीमेल को अवेयर करें और उन सभी की आवाज को एक समान प्लेटफॉर्म पर मंच पे लाया जा सके। आज का आखिरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के सामने है।
किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने महिलाओं के लिए एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य महिला शुरू किया है? The health minister of which state has launched a new health program for women Arogya Mahila? तो ये तेलंगाना राज्य में स्टार्ट हुआ है आरोग्य महिला। नाम से स्पष्ट है, महिलाओं में जितने प्रकार की डिसीज होगी उसको जांचा जाएगा और उनकी डिसीज को खत्म करने का प्रयास किया जाएगा ताकि महिलाएं स्वस्थ रहें। क्लियर है? और ये तेलंगाना राज्य में स्टार्ट किया गया है। तेलंगाना के हेल्थ मिनिस्टर हैं, इनका नाम है टी हरीश राव। इन्होंने तेलंगाना में महिलाओं के लिए एक नया स्वास्थ्य कार्यक्रम आरोग्य महिला लॉन्च किया है। अब इसके तहत होगा क्या, हर ट्यूसडे, एवरी ट्यूसडे इसमें क्या होगा, विमेंस की स्क्रीनिंग की जाएगी। मंगलवार को 100 स्वास्थ्य केंद्रों में महिलाओं की जांच की जाएगी और उन्हें मुफ्त दवाइयां उपलब्ध कराई जाएंगी। ठीक है, तेलंगाना की बात आई है। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर है के चंद्रशेखर राव, गवर्नर हैं तमिलिसाई सौंदरराजन। ठीक है, यहाँ के कुछ इंपॉर्टेंट जीआई टैग जो आपसे पूछे जा सकते हैं वो है Pochampally ikat, Nirmal toys and craft, Gadwal sari और हैदराबाद हलीम। क्लियर है दोस्तों? यहां से आपके 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाते हैं खत्म। अब हम स्टार्ट करेंगे ट्रिपल आर सीरीज को, जिसे हम बोलते हैं repeat recall revise current affairs 2022। आइए देखते हैं पहला प्रश्न, रोजर फेडरर किस देश के टेनिस खिलाड़ी हैं जिन्होंने टेनिस से संन्यास लिया है? तो यह स्विट्जरलैंड। अब देखिए, मैंने आपको ट्रिक बताई थी, हमें रोज स्वीट नहीं खाना चाहिए, हमें रोज स्वीट नहीं खाना चाहिए, कभी-कभी खाना चाहिए। तो रोज से रोजर और स्वीट से स्विट्जरलैंड। भारत ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के किस दक्षिण एशियाई देश को अतिथि देश के रूप में चुना है? तो भारत ने जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में बांग्लादेश को क्या किया है, गेस्ट कंट्री के रूप में चुना है। इंजीनियर दिवस कब मनाया जाता है? When is engineers day celebrated? तो हर साल 15 सितंबर को मनाया जाता है इंजीनियर्स डे। क्रिकेट के पूर्व अंपायर असद रऊफ, इनका हाल ही में निधन हो गया है, इनका संबंध किस देश से था? तो असद रऊफ का संबंध था पाकिस्तान से, इनका निधन हो गया है। आप अपने आंसर कमेंट बॉक्स पे जारी रखें, ज्यादा से ज्यादा लोगों को आप लाइव जोड़ा करें। सुबह 6 बजे उठ करके हमें पढ़ना है, पढ़ना है और अपने माता-पिता का नाम रोशन करना है। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, मेहनत करते रहेंगे, हार नहीं मानेंगे। किस जूलॉजिकल पार्क को देश के सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर के रूप में मान्यता प्रदान की है? तो ये कौन सा है? तो ये है Padmaja Naidu Himalayan zoological park, जो कि दार्जिलिंग में है।
दोस्तों, कल जो आपने करंट अफेयर्स पढ़ा है उसका हम करेंगे आपका टेस्ट और रिवीजन। तो आइए देखते हैं आपको कितना याद है। Who has received the best original song award at the Oscar Award 2023? तो फ्रेंड्स ये है Naatu Naatu song. Li Qiang has become the prime minister of which country? तो ये हैं चाइना के prime minister. Due to naval accident, the operation of which helicopter has been stopped by the defense forces? तो ध्रुव हेलीकॉप्टर को अभी इसके संचालन को रोक दिया गया है। ट्रैप निशानेबाजी में भारत के पृथ्वीराज तोंडा ईमन ने कौन सा मेडल जीता है? तो इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल भारत को दिलाया है। ISRO has dropped the 12 year old satellite Megha Tropiques in which ocean? तो मेघा ट्रॉपिक्स को प्रशांत महासागर में गिराया गया। Silicon Valley Bank has been shut down by the regulators of which country? तो एसवीबी बैंक जो था ये अमेरिका में था, इसे बंद कर दिया गया है। According to the order of Ministry of Home Affairs, what percentage of reservation will be given to Agniveer in BSF recruitment? तो 10% का आरक्षण मिलेगा। टेक महिंद्रा ने किसे अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है? तो टेक महिंद्रा ने मोहित जोशी को अपना एमडी और सीईओ नियुक्त किया है। पीएम मोदी जी ने किस शहर में दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया है? यह है हुबली धारवाड़, लगभग डेढ़ किलोमीटर लंबा है। 20 करोड़ रुपए की परियोजना, 20 करोड़ रुपए इसमें खर्च हुए हैं। एससीओ के सदस्य देशों के सर्वे सर्वोच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों की आठवीं बैठक किस शहर में आयोजित की गई? न्यू दिल्ली में। कहां पर? न्यू दिल्ली में इसका आयोजन किया गया। दोस्तों, आज के हमारे ल्यूसेंट स्टैटिक जीके के पिटारे में विविध का एक और टॉपिक मैंने लिया है। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया है कि आपका करंट अफेयर्स और आपका जीके दोनों आधे घंटे में तैयार होगा, तो उसी वादे पर, उसी कमिटमेंट पर मैं आगे बढ़ रहा हूं और जितना प्रयास होगा मैं अपनी तरफ से देता चलूंगा। चलिए आप भी प्रयास करें, उन सभी चीजों को याद करें। तो आज हम डिस्कस करेंगे खेल और खिलाड़ियों की संख्या के बारे में। तो तीन खेल हैं, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी, जहां पर प्लेयर की संख्या क्या होती है? 11। ये तो आप आसानी से बता देते हो। बास्केटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो जरा देखो, बास्केटबॉल में हिंदी में ऐसे लिखा बास्केटबॉल, ठीक है, ये उल्टा फाइव बना हुआ है, बना हुआ है। ये क्या बना हुआ है? आपको ऐसे याद रखना है, ये उल्टा फाइव बना हुआ है, ठीक है। तो इसमें पांच खिलाड़ी होते हैं। बेसबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो बेसबॉल आपने अगर देखा होगा तो इस प्रकार से बेसबॉल होता है, है ना, यहाँ पर तो आप यहाँ पे नीचे ब्रॉड होता है तो नाइन जैसा दिखता है, नाइन जैसा दिखता है, तो इसमें नाइन प्लेयर होते हैं। देखिए सबसे ज्यादा रग्बी फुटबॉल में प्लेयर होते हैं। रग्बी फुटबॉल, देखिए फुटबॉल में तो ग्यारह होते हैं, रग्बी मैंने इसमें जोड़ा है तो कुछ तो और लोग होंगे, तो चार आप और जोड़ दीजिए, फुटबॉल में ग्यारह होते तो रग्बी फुटबॉल में पंद्रह खिलाड़ी। पोलो दो, दोस्तों देखो पोलो में कितने अक्षर हैं? पोलो में चार लेटर है, ठीक है, पोलो में चार लेटर है तो उसमें चार खिलाड़ी। वाटर पोलो, वाटर में कुछ, पोलो में कुछ और ऐड किए तो कुछ तो और ज्यादा होंगे, तो आप सात याद रखना। वॉलीबॉल, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? छह। कितने होते हैं? छह खिलाड़ी होते हैं। क्लियर है? अब देखो दोस्तों आप ऐसे क्या कैसे याद रखते हो, देखो वॉलीबॉल में केवल आपको बॉली याद रखना है। क्या याद रखना है आपको? बॉली। और बॉली के लेटर्स को गिनो, एक दो तीन चार पांच छह, तो इसमें छह खिलाड़ी होते हैं, ठीक है। कबड्डी तो आपने खेली है, तो कबड्डी में कितने खिलाड़ी? इसमें होते हैं सात खिलाड़ी। अब कबड्डी में भी लेटर्स को गिन लो, एक दो तीन चार पांच छह सात, सात याद रहेगा, ठीक है। हैंडबॉल, हैंडबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं? सात होते हैं। बस आपको थोड़ा याद रखना है कि टोटल इसमें लेटर्स आठ हैं, एक कम कर देना। खो खो में कितने खिलाड़ी होते हैं? नौ। तो खो खो में जरा देखो, इसको आप इस प्रकार से नाइन बना दो, ऐसे देखो ना, ये नाइन खुद ही दिख रहा है, खुद ही बता रहा है कि देखो मैं नौ हूं, है ना। चलो स्नूकर तो आपने देखा है अगर, तो एक ही व्यक्ति स्टिक से खेलता रहता है, एक। बॉक्सिंग में तो दो होंगे। जिम्नास्टिक में कितने खिलाड़ी होते हैं? इसमें होते हैं आठ। कितने होते हैं? इसमें आठ होते हैं। क्लियर है? I think आपको याद हुआ होगा। स्टैटिक एमसीक्यू जीके के पिटारे में आज हम चीफ मिनिस्टर को ले रहे हैं और चीफ मिनिस्टर में मुख्यमंत्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। बहुत सारे प्रश्न घुमा फिरा के पूछा जाता है तो उससे हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। मुख्यमंत्री की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो इसकी नियुक्ति जो है राज्यपाल गवर्नर के द्वारा की जाती है। Under which article of the constitution the chief minister is appointed? तो आर्टिकल 163 के तहत, संविधान के अनुच्छेद एक के तहत मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। राज्य के शासन का वास्तविक अध्यक्ष कौन होता है? देखिए जिस प्रकार से देखिए हमारा जो कंट्री वो फेडरल है, यहाँ पे शक्तियों का विभाजन किया गया। जिस प्रकार से केंद्र में प्रधानमंत्री होता है उसी प्रकार से राज्य में मुख्यमंत्री होता है। जिस प्रकार से केंद्र में राष्ट्रपति होता है उसी प्रकार से केंद्र में केंद्र में राष्ट्रपति होता है, राज्यों में गवर्नर होता है। तो गवर्नर जो है वो नॉमिनल हेड होता है, नाम मात्र का। राष्ट्रपति भी होता है। वास्तविक शक्ति प्रधानमंत्री के पास होती है और वास्तविक अध्यक्ष जो होता है राज्यों में मुख्यमंत्री होता है। क्लियर है?
राज्य मंत्री परिषद का निर्माता, डेस्ट्रॉयर, लाइफ गिवर कौन कहलाता है? तो यह चीफ मिनिस्टर। चीफ मिनिस्टर अगर रिजाइन करेगा तो उसकी पूरी जो मंत्री परिषद है वो भी रिजाइन हो जाएगी, वो भी डिसॉल्व हो जाएगी, ठीक है। राज्यपाल तथा मंत्री परिषद के बीच कड़ी कौन होता है? तो राज्यपाल और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बीच में चीफ मिनिस्टर ही होता है। किसी राज्य के मंत्री परिषद की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की बैठक कौन करेगा? याद रखना, चीफ मिनिस्टर ही करेगा। राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक में राज्य का प्रतिनिधित्व कौन करता है? तो चीफ मिनिस्टर करता है, ठीक है। इसी प्रकार से नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, राज्य का मुख्यमंत्री किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो राज्य का जो मुख्यमंत्री होता है विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ना कि विधान परिषद। उसी प्रकार से देश का जो प्रधानमंत्री है वो लोकसभा के लिए, किसके लिए? लोकसभा के लिए उत्तरदायी होता है, ना कि राज्यसभा के लिए, ठीक है। ये, ये वहीं से इलेक्ट होकर के आते हैं। भारत के किस राज्य में सबसे पहले कोई महिला मुख्यमंत्री नियुक्त हुई थी? तो भारत की सबसे पहली चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश से महिला चीफ मिनिस्टर बनी थी सुचिता, क्या नाम है उनका? सुचिता कृपलानी। भारत के किसी राज्य में मुख्यमंत्री पद पर नियुक्त होने वाली प्रथम दलित महिला कौन है? तो सबसे पहली जो दलित वीमेन थी वो यूपी से थी, सुश्री मायावती जी। क्लियर है दोस्तों? कल के क-, आज के करंट अफेयर्स का आपका टेस्ट होने वाला, जो भी आपने कंप्लीट पढ़ा है, चलिए जल्दी से आपका टेस्ट लेते हैं। सीएसआईआर की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी है? तो इनका क्या नाम है? नल्ला थम्बी कलाई सेल्वी। ओडीआई मैच में 250 विकेट लेने वाली विश्व की पहली महिला क्रिकेटर कौन है? झूलन गोस्वामी। अग्नि वॉरियर एक्सरसाइज भारत और किसके बीच में होता है? तो अग्नि वॉरियर होता है भारत और सिंगापुर के बीच में। यहां पर नेक्स्ट है लमितीय अभ्यास भारत और किस देश के बीच में होता है? तो लमितीय एक्सरसाइज होता है भारत और सेशल्स के बीच में। व्यास सम्मान 2022 किसे दिया गया? तो व्यास, आपको वेद व्यास आ रहा होगा, और वेद व्यास को उनको बहुत ज्ञान था, ज्ञान चतुर्वेदी। पहली योजना किस वर्ष लॉन्च की गई थी? एलपीजी के लिए थी 2015 में। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ आईबीए का हेडक्वार्टर कहां पर है? स्विट्जरलैंड में, लुसाने में। एशले गार्डनर किस खेल से संबंधित है? तो ऑस्ट्रेलिया की प्लेयर हैं, क्रिकेट प्लेयर हैं। इंजीनियर दिवस कब मनाया जाता है? तो हर साल 15 सितंबर को मनाया जाता है। खो खो में कितने खिलाड़ियों की संख्या होती है? तो खो खो में 9 खिलाड़ी होते हैं।
आज का सवाल है, semi high speed Vande Bharat express train को संचालित करने वाली पहली महिला कौन बनी है? आपको इसका उत्तर कमेंट बॉक्स पे देना है। पहचानो कौन सीरीज में आपको बताना है ये फेमस पर्सनालिटी कौन है, इनके बारे में आपको पांच लाइनें लिखनी है। और आज मैं कल के कमेंट्स को ला नहीं पाया, बट आप जो कमेंट करेंगे तो मैं कल आप लोगों को दिखाऊंगा। चौदह फरवरी का रिजल्ट हमारे पास है, फरवरी यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको चौदह मार्च कर दीजिए। नितान सिंह, अंजू, प्रशांत और विपिन और शिवानंद कुमार कामत, आप लोगों ने टॉप किया है चौदह मार्च के टेस्ट पे, बधाई हो। और ये जो टेस्ट होता है हमारे Crazy GkTrick application पर होता है। एप्लीकेशन पे जाएंगे, वहां पर आप टेस्ट दे सकते हैं, वहीं पे आपको पीडीएफ भी मिलती है, वहीं पे आपको क्विज भी मिलता है। इवन चार पांच महीने पुराना भी अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो Daily Current Affairs का पीडीएफ फ्री है, क्विज भी फ्री है, पीडीएफ भी फ्री है और वीडियो भी फ्री है। मेरा जो कंटेंट है आपको पूरी तरीके से फ्री मिलता है। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और ये सेक्शन खुल जाएगा। आप टेलीग्राम में भी ज्वाइन हो जाइएगा, जहां पर रेगुलर अपडेट्स मिलते रहते हैं, पीडीएफ मैं आपको उपलब्ध करवाता हूं। दोस्तों पहली बार चैनल पर आ रहे हो ना, तो आप सब्सक्राइब करना ताकि आपको इसी प्रकार से मैं आपको लेक्चर देता रहूं, उपलब्ध करवाता रहूं। शेयर करना क्योंकि ये आपकी क्लास है, और कमेंट करके बताना अच्छी और बुरी दोनों बात, और इंस्टाग्राम में फॉलो कर लेना। अब दोस्तों चलने का समय हो गया है, इजाज़त दीजिए, कल सुबह छह बजे फिर मिलूंगा इसी जोश इसी ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।